आप सब लोगों को मेरा नमस्कार आज का दिन भारत के तिहास में एक तरह से भारतिय जन्तंत्र के लिए काला दिन साबित हुआ आज संसद के अंदर दिल्ली के लोगों को गुलाम बनाने वाला बिल पास कर दिया गया ये बिल दिल्ली के लोगों को बेबस बना देता है असहाई बनाता है लाचार बनाता है गुलाम बनाता है जब हम आजाद नहीं हुए थे 1935 में अंग्रेजों ने एक कानून बनाया था उस कानून का नाम था Government of India Act उस कानून में अंग्रेजों ने ये लिखा था कि भारत में चुनाव तो होंगे लेकिन जो सरकार चुनी जाएगी उसको कोई काम करने की पावर नहीं होगी काम करने की शक्तियां नहीं होगी जब हमारा देश आजाद हुआ तो हमने समविधान बनाया और समविधान में हमने लिखा कि चुनाव होंगे लोग अपनी सरकार चुनेंग और जो सरकार चुनेंगे उस सरकार को लोगों के लिए काम करने की सारी शक्तियां होंगी। आज आजादी के 75 साल के बाद प्रधान मंत्री मोधी जी ने दिली के लोगों की आजादी छीन ली। उन्होंने 1935 वाला अंग्रेजों का कानून बनाया है कि दिली के लोग चुनाव तो होंगे दिली में, दिली के लोग अपनी सरकार तो चुनेंगे लेकिन उस सरकार को काम करने की कोई भी शक्ति नहीं होगी। ये कानून आज हमारे देश की संसद ने पास किया है। दिली के लोगों की वोट की अब कोई कीमत नहीं बची है, अब सरकार बनाई और सरकार की कोई शक्ति नहीं है। सुप्रीम कोट ने एक आदेश दिया था, 11 मई को सुप्रीम कोट ने आदेश दिया था, सुप्रीम कोट ने क्या कहा, सुप्रीम कोट ने कहा, भारत एक जनतंत्रे, इस जनतंत्र में हम अपनी सरकार चुनते हैं, जनता अपनी सरकार चुनती है और उस सरकार को जनता के लिए काम करने की पूरी गवाल ताकत होनी चाएप प्रद्वान मंत्री जी ने एक हफ्थे के सुपरिंग कोट के प्लट दिया और उसके खिलाफ एक अध्यादेश लेके अब इस कानून में लिखा है कि दिल्ली के लोग जो मर्जी सरकार बनाएं लेकिन उस सरकार को चलाएंगे एल जी साब और मोदी जी सीधे-सीधे वही लोग चलाएंगे इस सरकार को तो इससे साफ जाहिर है कि प्रधान मंत्री मोदी जी कह रहे है कि मैं सुप्रीम कोट को भी नहीं मानता जिस देश के प्रधान मंतरी उस देश की सर्वोच अदालत को नहीं मानतें उस देश का क्या भविश्य हो सकता है सीधे सीधे वो कह रहा है Supreme Court जो अमर-जी आदेश पास करे अगर मुझे Supreme Court का आदेश पसंद नहीं आया तो मैं उसके खिलाफ कानून बना पिछले चार चुनाव सीधे सीधे 2013 में, 2015 में, 2020 में और उसके आद MCD का चुनाव सीधे सीधे चार चुनाव BJP आम आदमी पार्टी से दिल्ली में हार गई. दिल्ली के अंदर 25 साल से जादा हो गया, BJP की सरकार नहीं बनी है, 25 साल से इनको वनवास दिल्ली के लोगों ने दिया हुआ है, तो इनको लगा कि आम आदमी पार्टी को हराना मुश्किल है, तो इन्होंने चोर दर्वाजे से, पीछे से, चोर दर्वाजे से इन्होंने दिल दिली के सत्ता को हथ्याने की कोशिश की है दिली के लोगों ने एक बार आम आदमी पार्टी को सतर में से सड़सट सीट दी और तीन सीट बीजेपी को दी दूसरी बार सतर में से बासट सीट दी और आठ सीट बीजेपी को दी तो एक तरह से दिली की जंता ने चिला चिला के BJP को कहा है कि दिल्ली के अंदर धकल अंदाजी मत करना परधान मंत्री जी को साफ साफ शब्दों में दिल्ली के लोगों ने कहा साथो सीट उनको नैशनल चुनाओं में साथो सीट दी और दिल्ली के चुनाओं में तीन सीट दी तो मोदी जी को साफ साफ दिल्ली की जनता ने कहा कि दिल्ली के काम में दखल अंदाजी मत करना आप देश संबालो लेकिन मोदी जी कहते हैं मैं जनता की बात नहीं मानता इतना एंकार हो गया ना जनता को सुन की बात मानते ना सुप्रीम कोट की बात मानते और आपको पता इस कानून में क्या लिखा है जो कानून आज पास किया है इस कानून में लिखा है कि दिल्ली के ऊपर से नीचे ए C category, D category, जितने दिल्ली सरकार के करमचारी हैं, उन सारे करमचारियों को के बारे में सारी plausi केंदर सरकार बनाएगी, उनकी transfer policy, कौन अधिकारी, कौन चप्राइसी क्या काम करेगा ये प्रदयदेश के प्रदानमंत्री बैठ के दिल्ली के दिल्ली सरकार का कौन सा चप्रासी क्या काम करेगा, कौन सा चप्रासी फाइल उठाएगा, कौन सा चप्रासी चाही पिलाएगा, कौन सा चप्रासी खाना, यह काम रहे गया प्रधान मंतरी जी को, इसके लिए प्रधान मंतरी बनाया था देश का, कि आप दिल्ली के चप्रास प्रस्तियों की transfer policy बनाओगे बैठके प्रधान मंतरी बनके आप के इंदर चलाओ ना आप दिली के इंदर क्यों दखल अंदाजी कर रहे हो आपको क्या लगता है ऐसा क्यूं कर रहे हैं वो वह ऐसा इस लिए कर रहे हैं क्योंकि पिछले ऀहें साथ आठ साल में बिना किसी पावर के भी हम लोगों ने जो काम किये हैं हमने इतने शांदार स्कूल बनाई इतने शांदार अस्पताल बनाईольз hai चौबिस गन्टे बिजली कर दी बिजली फ्री कर दी पानी घर-घर पहुंचा रहे हैं सड़के बनाई इतने सारे काम हम लोगों ने कर दिये इनसे वो काम नहीं हो रहें 30-30 साल से गुजरात के अंदर इनकी सरकार बेड़ा गर्क है गुजरात का हर्याना के अंदर इनकी सरकार बनी हर्याना में बेड़ा गर्क है इनका मनीपूर के अंदर बीजेपी की सरकार मनीपूर को जला दिया इन लोगों न सकते काम में competition नहीं कर सकते हमारे जैसे काम नहीं कर सकते आम आदमी पार्टी के जैसे काम नहीं कर सकते इसलिए केजरीवाल को काम करने से रोक किसी भी तरह से क्यजरिवाल को काम करने से रोको बस यह इंका मकसद Half मैं सुन रहा थाका चांड को महाँ पर संसद में भाशन दे रहे थे कि यह जगड़ते बहुत यह लोग जगड़ते होते हैं यह लोग मैं स्कूल बनाता हूं यह मेरे को स्कूल नहीं बना देते फिर मैं जब इन से कहता हूं मेरे को स्कूल बना देने दो तो कहते जगड़ता बहुत है केज्री वाल मैं महला क्लीनिक बनाता हूं मेरे महला क्लीनिक तोड़वा दिया इन लोगों ने फिर कहते हैं कि जगड़ता है दिली के लोगों को पसंद हूं इसलिए तीन बार चार-चार बार दिल्ली के लोगों ने मेरे को जो भी कर रहा हूं ठीक ही कर रहा हूंगा तभी चार-चार बार लोगों ने हमें वोट दिया और होम मिनिस्टर रमिच्षा जी क्या कहते हैं मैंने सुना उनको संसद में हमारे पास पा पावर दी है जनता की सेवा करने की जनता के उपर अत्याचार करने के लिए पावर नहीं दी आपको इतना घमंड मत कीजिया मित्शाजी आपको पावर दी गई है ताकि आप विकास करें देश का आपको पावर दी गई है ताकि आप देश के लोगों को शक्तिशाली बनाएं आपको पावर इसलिए नहीं दी गई है कि आप देश के लोगों को लाचार बना दें और उनके वोट का अधिकार छीन लें यह जो आप पावर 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 कर रहे हो यह पावर आपको जंता की सेवा करने के लिए दी गई है मैंने देखा है मैं इच्छा जी पिछले चुनाम हो आप घर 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 जाके दिली के अंदर परचे बाट रहे थे एक एक घर में जाके आप परचे बाट रहे थे दिली के लोगों ने आपको नकार दिया अब आप दिली के लोगों को तमाचा मारने आ गए केजरिवाल से न 2014 के चुनाव में प्रधानमंत्री जी आप खुद आये थे दिल्ली आपका भाशन उठा के देखिए आपने दिल्ली के जनता को प्रॉमिस किया था कि मेरे को प्रधानमंत्री बना दो मैं दिल्ली को पून राज्य बनाऊंगा उसके पहले हर चुनाव के पहले भारतिय जनता पार्टी ने आंदोलन किये हैं दिल्ली के अंदर दिल्ली को पून राज्य बनाने के लिए और आज आप लोगों ने दिल्ली के लोगों की पीठ में छुरा घूंप दिया अपनी वादे से मुकर गए अगर आप ऐसे करोगे फिर प्रधानमंतरी पर कौन यकीन करेगा आपने में खुद बोला था 2014 में कि मैं फुल स्टेट हुड बनाऊंगा फिर कौन जन्ता आप यह के ऊपर यकीन करेगी 2015 में आपने मेरी शक्तियां चीनी दिल्ली सरकार की जैसी हमारी सरकार बनी आपने हमारी शक्तियां चीनी नोटिफिकेशन जारी करके फिर भी बिना शक्तियो और आप दिल्ली के नेता बनना चाहते हो दिल्ली के लोगों को अपना बेटा पसंद है और दिल्ली के लोगों को आप जैसे नेता नहीं चाहिए हम दिल्ली वाले दिल्ली से बहुत प्यार करते हैं और हम जानते हैं कि बीजेपी दिल्ली के लोगों से नफरत करती है दिल् बहुत सारी पार्टियों ने बहुत सारे नेताओं ने दिल्ली के लोगों का साथ दिया उन सब नेताओं को और उन सब पार्टियों को मैं तहे दिल से दिल्ली के दो करोड़ लोगों की तरफ से शुक्रिया आदा करता हूं धन्यवाद बोलता हूं